नमस्कार दोस्तो स्वागत आप सबका आपकी अपने यूटूब चैनल और फेस्बूक पेज वेट गुरूजी पर दोस्तो आज मैं आपके लिए प्रेक्टिकल वीडियो लेकर आया हूँ दोस्तो अगर आपको ऐसे वीडियो देखने हैं तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और पास में बनें गंटे की निसान को दबा कर ओल का ओप्सन जरूर शिलेट करें दोस्तो ये जो आप स्क्रीन पर गाएं देख रहे हो इसके बारे में जब पसुपालक भाई से इस्टिल ली तो पसुपालक भाई ने बताया कि ये गाएं कल से चारा पानी नहीं कर रही है और इसको उटने बेटने में भी तकलीप है और ये पीछे वाले पाउं से भी कम हो गया है दोस्तो जब इसका टेंपरेचर लिया तो इसका टेंपरेचर 103.1 डिगरी फोरनाइड मिला दोस्तो इसको एंपिमरल फिवर है अडेया बुखार है तीन दिन का बुखार जिसको दोस्तो ये तीन दिन का बुखार होता है जो तीन दिन बाद में अपने आप ठीक हो जाता है लेकिन दोस्तों पसू एकदम कमजोर हो जाता है और पसू का दूद कम हो जाता यह इसलिए समय रहते इस विमारी का इलाज करा लेना चाहिए दोस्तों अडिया बुखार के यह वो इंट्रा मस्कुलर लगाए है मास के अंदर दोस्तों इसको एंटिबाइटिक के तोर पर इसको मैंने ओक्सी ट्रेटर साइकलिन लगाया है क्योंकि दोस्तों वाइरल विमारी है फिर भी सेकेंडरी इंफेक्शन नहीं हो इसलिए मैंने इसको एंटिबाइटिक लगाय यह दोस्तों pregnant नहीं है इसलिए oxy लगई है अगर pregnant फूसु है तो आप pregnancy zodiac के लगा सकते हैं इसको दूसरे injection के तोर पर अर्टी जो डगया है 10 ml और दोस्तों oxy मैंने इसको 15 ml लगए था और 10 ml नीमोवेट दिया है यूशा रिजल्ट के लिए और दोस्तो इसको 10 ml B-complex दिया है विद लियूर एक्स्टेट जो B-comel आता है वो 10 ml दिया है दोस्तो इतना treatment देने के बाद में इसमें एक दिन में ही पसु में बहुत ज़्यादा सुदार देखने को मिलता है पसु जुगाली करने लगता है और सुका चारा खाने लगता है दोस्तो ये पसु ज़्यादातर पसु दोस्तो इस मिमारी में एक दिन के treatment से ही ठीक हो जाते हैं लेकिन कुछ पसु के लगातार दोस्त दो दिन treatment करना पड़ता है लेकिन दोस्तों जदा दरपसू इसमें एक दिन से ही ठीक हो जाते हैं दोस्तों अडेया बुखार में इस्टेरोइड इंजेक्शनों का इस्तिमाल नहीं करना चाहिए जैसे डेक्सा हो गया प्रेडिनिसलोन हो गया या फिर आइस्टोपलूड हो गया इस तरह के इंजेक्शनों का अडेया बुखार के अंदर इस्तिमाल नहीं करना चाहिए दोस्तों अडेया बुखार के बारे में आपको मेरा प्रेक्टिकली वीडियो कैसा लगा कमेंट करके जरूर बताए और अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो शेर जरूर करे और दोस्तों वेट गुरू जी फेस्बूक वेज गो लाइक और फोलो जरूर करे धन्यवाद दोस्तों जहिन